हलो गाइज वेलकम तुम्य यूटू चैनल इंफो सेफटी गाईज आप देख रहे हैं इंफो सेफटी आज हम बात करेंगे निवोस आजीची के एकवार्डिंग टाइप ऑफ हैज़ेड्स हैज़ेड कितने परकार के होते हैं आईये हम बात करते हैं निवोस आजीची के के होते हैं false physical properly example electrical sleeping noise vibrations एक्षिचे रा और नेक्स्ट रहूंब बात करेंगे second example की physical घ्जामपल की नवाईस आता है प्रोजेक्टाइल से इटींग डिवाइसेज़िति श्लीपिंग मोवईग मसेंदी एक्सिडेंट भी फीजिकल हैज़ेट में आता है सेकेंड हैज़ेट्स केमिकल होता है केमिकल हैज़ेट्स आई हम देखते हैं केमिकल हैज़ेट्स के एक्जामपल सल्फूरिक एसीड एसेटोन एमडीसी एटसेटरा ऐसे बहुत सारा केमिकल है जो प्रोर्व सिफॉज फ्लेमेंबल इसे बहुत सारा अलग-अलग जनसे रहता है यह को कि डिवते भी रहता है तो सिकुन भी रहता है वो अलग-अलग जिस अजकी जभ चुम कोकट्र और यारं को को आए यहां पर यहां पहुल सारा किसकंग है और प्रश्र है ergonomic hazards for example manual handling ergonomic hazards में manual handling का काम होता है कुछ lifting होता है कुछ weight carrying का काम होता है यह सब चीज ergonomic hazards में आता है यह हम इसका example का यह symbol देख लेते हैं इसमें lifting का काम होता है lifting technique भी आता है यह पूरा ergonomic hazards में आता है कैसे lift करना है कैसे lowering करना है कैसे carry करना है यह total आपको ergonomical hazards में आता है फोर्थ hazards है biological hazards for example leptospirosis virus h1n1 कोविड 19 यह biological hazards है biological hazards ज्याद तर hospitals में मिलते है biological hazard का यह symbol होता है जैसा कि आप देख पा रहे हैं पांचवा और आखरी hazard psychological hazard है example के तवर पे आप देख सकते हैं stress abusing mental illness ऐसा बहुत सारा stress रहता है जो कि psychological hazards के अंतर का रहता है psychological hazards में mental illness रहता है mental harassment रहता है abusing रहता है so guys आपको पता चल गया होगा नेवोस के एक वार्डिंग पांच hazards होते हैं और उनके कौन-कौन से hazard होते हैं और उसका example क्या होता है तो so guys ऐसे और भी हमारे health and safety related वीडियो पाने के लिए हमें चैनल को subscribe करें like करें and share करें so thank you guys watching for this videos thank you